Hello friends, I am Shalini Singh, welcome to my channel StudyVlogswithShivendra. तो हम लोग hindi grammar पढ़ रहे हैं और hindi grammar की सीरीज में आज के वीडियो में हम लोग sandhi पढ़ेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं sandhi को। सबसे पहले हम देखते हैं कि sandhi कहते किसे हैं। और sandhi की अगर हम बात करें तो दो वर्णों के परस्पर मेल से उनके मूल रूप में होने वाले परिवर्तन को sandhi कहते हैं। क्या कहते हैं? दो वर्णों के परस्पर मेल से, मतलब कि दो वर्ण हैं जिनके परस्पर मेल से उनके मूल रूप में होने वाले परिवर्तन को क्या कहते हैं? sandhi कहते हैं। तो ये तो रही sandhi की डिफिनीशन। अब देखते हैं कि sandhi होती है कितने प्रकार की। तो sandhi जो है आपकी तीन प्रकार की होती है। पहली है swar sandhi, दूसरी है व्यंजन sandhi और तीसरी है विसर्ग sandhi. अब हम बारी बारी से सभी sandhi को पढ़ेंगे। पहले हम swar sandhi पढ़ेंगे, उसके बाद के लेक्चर में हम लोग व्यंजन sandhi पढ़ेंगे और उसके बाद हम लोग विसर्ग sandhi पढ़ेंगे। तो चलिए देखते हैं बारी बारी से swar sandhi के कितने भेद हैं। तो चलते हैं, देखते हैं कि swar sandhi क्या है। तो अगर हम बात करें swar sandhi की, तो swar sandhi के पांच प्रकार होते हैं: दीर्घ sandhi, वृद्धि sandhi, गुण sandhi, यण sandhi और अयादि sandhi. तो आज हम लोग बहुत ही सिंपल trick से पढ़ेंगे, बस हम देखते ही आप लोग बता देंगे कि इसमें कौन सी sandhi है और इस तरह से मैं आपको समझाऊंगी। और आपके एग्जाम में अगर कोई भी sandhi आई तो आप तुरंत देखते हुए बता देंगे कि इसमें कौन सी sandhi है। तो सबसे पहले हम दीर्घ sandhi देख लेते हैं। दीर्घ sandhi किसे कहते हैं? जब किसी शब्द के बीच में बड़ी आ ई उ, मतलब आ बड़ी बड़ा उ मात्रा आए तो वहाँ पे क्या होता है? दीर्घ sandhi होता है। जब किसी शब्द के बीच में बड़ी आ ई उ मात्रा आए तो वहाँ पे क्या होता है? दीर्घ sandhi होती है। अब चलते हैं, थोड़ा सा उदाहरण से समझेंगे कि दीर्घ sandhi को समझना कैसे है। तो चलिए देखते हैं। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है विद्या, विद्याधन अभ्यास, मतलब विद्याभ्यास। तो यहाँ पे क्या है? आधना, मतलब कि यहाँ पे समझाने की कोशिश की गई है कि जब किसी शब्द के बीच में, बीच में क्या है आपका या आया है, देख सकते हैं बीच में आपका या आया है, तो यहाँ पे क्या हो गया? दीर्घ sandhi हो गई। आपको कुछ नहीं देखना है, बस आपको बीच का देखना है। और आए ई आई, बड़ी ई आई, देखिए यहाँ पे गिरीश में भी बड़ी ई आई हुई है। वधुत्सव में देखिए वधु में जो है आपका बड़ा ऊ है। अल्पायु पा में जो है आपका बड़ा आ, आ बड़ा नहीं आ है आपका।
सर्वाधिक, धिक में देखिए आपका इसमें सर्वधन अधिक, इसमें भी आपका सर्वा आया हुआ है बीच में। तो ऐसे क्या हम कह सकते कि यहाँ पे क्या है, दीर्घ संधि है, मतलब बीच में क्या है, बड़ी मात्रा आई हुई, बड़ा आपका आ आया हुआ है, बड़ी बड़ा ऊ, इसलिए ये दीर्घ संधि है। विद्याधन अभ्यास विद्याभ्यास, गिरिधन ईस गिरीश, गिरीश में भी आपका बड़ी है, वधुत्सव में आपका बड़ा ऊ है, अल्पायु में आपका आ है, सर्वाधिक में आपका आ है, तो इस तरह से ये दीर्घ संधि है। नेक्स्ट हमारी संधि है गुण संधि। तो चलिए गुण संधि को देख लेते हैं थोड़ा सा। जब किसी शब्द के बीच में छोटी ए और ओ री मात्रा आए तो वहाँ गुण संधि होती है। तो आपको कुछ नहीं करना है, गुण संधि को आपको ऐसे ही समझना है कि अगर ऐसे ही मान लीजिए सू, आपका सुरेंद्र पूरा नहीं देखना, आपको बस क्या देखना है, आपको बस ये डॉट देखना है, ऊपर जो मात्रा एक ही लगी हुई है, अगर ऐसे ही मात्रा लगी रहे या एक पाई और उसके ऊपर मात्रा लगी हो, एक हुंडी हो, या जो है री हो, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, वहाँ पे गुण संधि हो जाएगी। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ भी आ, मात्रा ऊपर एक ही लगी हुई है, गणेश में भी लगी हुई है, यथेष्ट में भी लगी हुई है, और ब्रह्मर्षि में यहाँ पे री आया हुआ है, तो ये भी आपका गुण संधि है। महोर्जा में आपका ओ आया हुआ है, तो यहाँ पे क्या है, गुण संधि है। मतलब कि दीर्घ संधि में आपने देखा आ और बड़ी और बड़ा ऊ था, गुण संधि में आपका जो है ए रहेगा, ओ रहेगा और री रहेगा, ठीक। तो इस तरह से आपने गुण संधि को भी समझ लिया और इसको गुण संधि को ऐसे ही हम पहचान लेंगे। नेक्स्ट है हमारा यण संधि। यण संधि की डिफिनीशन देख लेते हैं। जब किसी शब्द के बीच में य व र के साथ अधूरा शब्द आए तो वहाँ यण संधि होती है। तो वाकई ये सही है। देख लीजिए अत्यावश्यक में आपका क्या है, य के साथ अधूरा शब्द आया है त्य, आधा त। नद्यार्पण में भी आपका आधा द है, स्वागत में भी आपका व के साथ आधा स आया है, पित्रादेश में पितृ धन आदेश, पितृ में आपका इसमें भी उसके साथ र के साथ आया हुआ है, और प्रत्येक में भी आपका य के साथ आया हुआ है। तो सब में क्या है, सब में आपकी यण संधि है। जब भी आपका किसी भी शब्द के बीच में य व र के साथ अधूरा शब्द आए तो आपको कुछ नहीं करना है, सीधे ही उसको बता देना है कि यण संधि है। एक बार मैं फिर रिपीट कर देती हूँ। दीर्घ संधि में आपने देखा कि आ रहता है, बड़ी बड़ा ऊ रहता है, बीच में आता है। इसके बाद आपने गुण संधि देखा, गुण संधि में आपका जो है ये रहता है, ओ रहता है और री रहता है। और यण संधि में आपका क्या है, य व र के साथ अधूरा शब्द आता है। तो इस तरह से आपकी तीन स्वर के प्रकार खत्म हुए। अब चौथा है आपका वृद्धि संधि। इसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं कि ये क्या, इसका क्या मतलब है। जब किसी शब्द के बीच में बड़ी ए और अ मात्रा आए तो वहाँ पे क्या है, वृद्धि संधि होता है। जैसे आपने उसमें देखा गुण संधि में कि वहाँ पे डॉट, एक डॉट था ऊपर और यहाँ पे क्या है, दो है। यहाँ पे औ भी अ है और औ है, तो वहाँ पे क्या होगा, जैसे महाधन ऐश्वर, महेश्वर, यहाँ पे देखिए दो मात्रा, यहाँ पे आपका दो जो है ऐ लगा हुआ है। दंतौष्ट में आपका क्या है, औ है। दंतौष्ट में क्या है, औ है। परमौषध में क्या है, औ है। मतैक में क्या है आपका, ऐ है। तो इस तरह से आपको समझ में आ गया होगा। वृद्धि मतलब, वृद्धि मतलब विकास, बड़ा मतलब वृद्धि मतलब कि बड़ा समझ लीजिए उसको, वृद्धि को बड़ा समझ लीजिए, यहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा। जैसे ऐ आ जाए, औ आ जाए, ठीक। जैसे वहाँ पे ए और ऐ आया, ठीक, यहाँ पे क्या आया था, वहाँ पे ए आया और ओ आया, यहाँ पे क्या आया, ऐ आया और औ आया। तो इस तरह से आपका महेश्वर हो गया, दंतौष्ट हो गया, परमौषध हो गया, मतैक हो गया, ठीक। नेक्स्ट हमारा लास्ट संधि है अयादि संधि। तो अयादि संधि को हम कैसे समझेंगे, जब किसी शब्द के बीच में य व का उच्चारण निकले तो वहाँ पे अयादि संधि होता है। जैसे यहाँ पे क्या है, नयन, यहाँ पे आपका नयन का हो जाएगा ने धन अन, शयन का हो जाएगा से धन अन, गायक का क्या हो जाएगा, गायक का हो जाएगा गय धन अक। और यहाँ पे आपका दिया है पावक, पावक का हो जाएगा पौ धन अक। और भवन का क्या हो जाएगा, भवन का आपका क्या हो जाएगा, तो भवन का हो जाएगा भोधन अन, क्या हो जाएगा, भोधन अन, भवन। तो इस तरह से आपका अयादि संधि भी हो गया। तो swar sandhi के पांच प्रकार थे जिसमें हमने बारी बारी से सबको देखा। अयादि संधि में आपका शब्द के बीच में य व का उच्चारण निकले तो वहाँ अयादि संधि है, य व का उच्चारण निकले तो वहाँ अयादि संधि है। वृद्धि संधि में आपका अय आता है और औ आता है तो वहाँ पे वृद्धि संधि है। और यण संधि में आपका य व र के साथ अधूरा शब्द आए तो वहाँ पे यण संधि होती है। और गुण संधि में आपका ए आता है और ओ आता है और री आता है तो वहाँ पे गुण संधि है। और अगर दीर्घ संधि आता है शब्द आ बड़ी बड़ा उ तो वहाँ पे दीर्घ संधि है। तो इस तरह से swar sandhi के पांचों प्रकार हमने पढ़ा दिया आपको। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में व्यंजन संधि पढ़ेंगे, उसके बाद विसर्ग संधि पढ़ेंगे। तो अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और जुडिशरी से संबंधित कोई भी क्लास ज्वाइन करनी है तो आप बताए गए नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं।